देश की राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में मौसम एक बार फिर करवट लेते दिख रहा है। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में आज से अगले 2 दिन तक गरज के साथ हल्की बारिश हो सकती है। वहीं पश्चिमी विक्षोभ यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर दिल्ली, पंजाब, हरियाणा में देखने को मिलेगा। राज्यों में बूंदाबांदी से लेकर मध्यम बारिश होते दिख सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार दिल्ली में आज मौसम साफ रहेगा, लेकिन बादल भी छाए रहेंगे और बारिश की संभावना है। वहीं 5 मार्च तक तेज हवाएं चलेंगी। हवा की रफ्तार 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की हो सकती है। तापमान की अगर बात करें तो आज दिल्ली में अधिकतम तापमान 27 डिग्री तो न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। वहीं राजस्थान के कई हिस्सों में हुई बारिश के बाद मौसम सर्द हो गया है। वहीं तेज हवाएं चलने की वजह से भी ठंड महसूस की जा रही है। हालांकि IMD के अनुसार अब मौसम थोड़ा साफ रहेगा और धूप भी निकलेगी। इस पूरे सप्ताह राजस्थान में मौसम ऐसा ही रहने की संभावना है। वहीं आज राजस्थान के अधिकतर जिलों में अधिकतम तापमान 29 डिग्री रह सकता है और न्यूनतम तापमान 15 डिग्री। बात करें यहां से अगर बिहार की, तो बिहार में एक तरफ राजधानी पटना का पारा सामान्य से 2 डिग्री चढ़ा है, तो वहीं दूसरी ओर कुछ क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे। बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी युक्त पछुआ हवा का प्रवाह निरंतर बना हुआ है, जो सतह से 1.5 किलोमीटर ऊपर स्थित होने के साथ 10 से 12 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसके कारण मौसम में बदलाव दिख रहा है। राज्य के अधिकतर जिलों में आज अधिकतम तापमान 29 डिग्री तक दर्ज किया जा सकता है, वहीं न्यूनतम तापमान 14 से 15 डिग्री तक रह सकता है। पंजाब में IMD के अनुसार आज जिले में कई जिलों में बादल छाए रहेंगे। पंजाब में आज गरज के साथ बारिश के भी आसार बन रहे हैं, तो वहीं 5 और 6 मार्च को भी बादल छाए रह सकते हैं। इस बीच पिछले दिनों हुई बारिश की वजह से पंजाब में सर्दी लौट आई है। राज्य के अधिकतर हिस्सों में आज अधिकतम तापमान 21 डिग्री रह सकता है और न्यूनतम तापमान 12 डिग्री के आसपास। बात करें यहां से अगर जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर में पिछले कुछ दिनों से लगातार मौसम में बदलाव हो रहा है और रुक रुक कर बारिश के साथ साथ बर्फबारी भी जारी है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आज भी कई जगहों पर बारिश की संभावना है। श्रीनगर में आज अधिकतम तापमान 7 और न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। जम्मू में आज अधिकतम तापमान 19 और न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं उत्तराखंड के अधिकतर जिलों में आज दिन भर बादल छाए रहेंगे और इसके साथ ही बारिश के साथ कई इलाकों में बर्फबारी का भी अनुमान जारी किया गया है। उत्तराखंड के अधिकतर हिस्सों में आज न्यूनतम तापमान 4 डिग्री रह सकता है और अधिकतम तापमान 13 डिग्री के आसपास।
हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश में बीते दिन बर्फबारी और बारिश के चलते कई न्यूनतम तापमान गिरावट दर्ज हुई। आज भी अधिकतर हिस्सों में बारिश होने की चलते मौसम ठंडा बना रह सकता है और राज्य के जिलों में अधिकतम तापमान 8 डिग्री रह सकता है और न्यूनतम तापमान 1 डिग्री के आसपास। Bureau report, Market Times TV। सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।